Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Maharashtra की जो लोनार झील है वो एक ramsar site डिक्लेयर कर दी गई है। तो इसके क्या मायने हैं, इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है और समझना है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा, एक होगा नॉर्मल क्वेश्चन और एक होगा यूपीएससी लेवल का। तो पहले नॉर्मल क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा नेशनल पार्क है जो Maharashtra में नहीं है, यानी कौन सा राष्ट्रीय उद्यान Maharashtra में नहीं है? संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, Chandoli national park, Sanjay Dubri national park या तड़ोबा नेशनल पार्क। तो इनमें से आपको बताना है Maharashtra में कौन सा नहीं है। दूसरा क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है, यूपीएससी लेवल का है। सबसे पहला, lonar lake ये Maharashtra का पहला ramsar site है। इनमें से आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट ठीक है। पहला स्टेटमेंट, Maharashtra का पहला ramsar site है lonar lake. दूसरा, अभी भारत में मौजूदा दो वेटलैंड हैं जिन्हें मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में रखा हुआ है। मॉन्ट्रो रिकॉर्ड या मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड, उसमें रखा है दो वेटलैंड्स को इंडिया के। और तीसरा, लद्दाख में कोई भी ramsar site नहीं है। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में दूंगा, लेकिन मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं कि आप आपके जो भी आंसर हैं वो अभी तुरंत कमेंट्स में लिखें। चलिए, पहले हमेशा मैप देखना चाहिए। तो ये Maharashtra का मैप है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं Maharashtra के कई सारे डिवीजन हैं, अलग-अलग, अ, कलर्स से दिखाए हुए हैं। ये, ये वाला जो एरिया है जो जिसको मैं अभी मार्क कर रहा हूँ, जिसको हम विदर्भा बोलते हैं, विदर्भ, राइट। सो विदर्भ में जो सबसे इंपॉर्टेंट जगह है वो है नागपुर, और यहाँ पे है बुल्धाना। ये देखिए, ये बुल्धाना है, यानी ऊपर इसका जो बॉर्डर है ये मध्य प्रदेश है ऊपर, तो इसका बॉर्डर मध्य प्रदेश के साथ लगेगा। तो इसका जो बॉर्डर है मध्य प्रदेश के बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट के साथ लगता है। बुल्धाना का जो बॉर्डर है वो ऊपर लगता है मध्य प्रदेश के साथ। तो ये बुल्धाना है Maharashtra में जिसकी हम बात कर रहे हैं, क्योंकि lonar lake जो है वो बुल्धाना डिस्ट्रिक्ट में आता है और बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक है, बहुत ही फैसिनेटिंग लेक है कई कारणों से, और मैं आगे बताऊंगा कैसे। ये फिर कोंकण डिवीजन है Maharashtra में जो एकदम समुद्र से लगते हैं, ये अरेबियन सी है। तो अरेबियन सी से जो डिस्ट्रिक्ट लगते हैं Sindhudurg, Ratnagiri, Thane, Raigad and all these. ये वाला जो एरिया है इसे खानदेश बोलते हैं। ये जो एरिया है इसे बोलते हैं खानदेश, और इसमें मेजॉरिटी पार्ट जो है वो नासिक डिवीजन का है। उसके बाद ये जो एरिया है इसे मराठवाड़ा बोलते हैं। ये जो एरिया है इसे बोलते हैं मराठवाड़ा। ये है वेस्टर्न Maharashtra, राइट। तो अलग-अलग एरिया हैं Maharashtra में जो आपको पढ़ने होते हैं। अभी हम बात करेंगे बुल्धाना की। तो पहले मैं आपको बताता हूं थोड़ा सा ramsar site के बारे में। देखो, ramsar site जो होते हैं इन्हें ये वेटलैंड्स होते हैं बेसिकली। तो हमारे जो दुनिया के वेटलैंड्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन ये सारे के सारे किसी ना किसी कारण से, जैसे मानव गतिविधियों की वजह से, पॉल्यूशन की वजह से ये प्रॉब्लम में हैं। इसलिए दुनिया के जो विभिन्न कंट्री हैं वो ईरान के रामसर शहर में मिले और वहाँ पे फिर ramsar convention साइन हुआ, जिसका पर्पज़ ये था कि वेटलैंड्स को बचाया जाए।
वेटलैंड जो होते हैं वो गीले इलाके होते हैं, या तो स्वम्पी हो सकते हैं या मार्शी हो सकते हैं। जैसे आप ये दोनों एरिया देख रहे हैं, यहाँ पे पानी भरा हुआ है दोनों में, एक में पेड़ ज़्यादा है तो इसको हम स्वम्प बोलते हैं, और एक में प्लांट्स और वेजिटेशन ज़्यादा है तो हम उसे मार्शी एरिया बोलते हैं। सो ramsar convention जो है ये 1971 में हुआ था। कन्वेंशन मतलब होता है सम्मेलन, तो रामसर नाम की जगह पे हुआ था इसलिए इसको ramsar convention बोलते हैं। 1971 में कंट्रीज मिले और उन्होंने डिसाइड किया कि हम जो वेटलैंड्स हैं उनको बचाने के लिए काम करेंगे। वेटलैंड्स को आप हिंदी में आर्द्र भूमि बोल सकते हो। उसके बाद वेटलैंड्स का फायदा क्या है? वेटलैंड से हमें पानी मिलता है, जैसे झील हैं इतनी सारी, उनसे हमें पानी मिलता है। वो फ्लड्स को रोकते हैं। फ्लड्स को ऐसे रोकते हैं कि कई बार यहाँ पे जो मार्शी एरियाज हैं वो एक जैसे कीचड़ वाला एरिया होता है, एक तरह से स्पॉन्ज की तरह काम करते हैं, पानी को एब्जॉर्ब करते हैं, पानी को रिटेन करके रखते हैं और फ्लड्स को रोकते हैं, ड्रॉट्स को बचाते हैं, क्योंकि पानी का स्रोत है तो ड्रॉट्स अकाल नहीं पड़ने देंगे, कई तरह के और डिजास्टर से भी बचाते हैं। फिर इससे फूड और लाइवलीहुड भी मिलता है। बहुत सारे लोग मछली पकड़ते हैं यहाँ पर वेटलैंड्स में, तो उससे बहुत सारे मिलियंस ऑफ लोगों को भोजन मिलता है। यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी बहुत होती है, झीलों वगैरह में जो पक्षी वगैरह हैं वो बहुत ज़्यादा आते हैं। और ये कार्बन सिक्वेस्टर भी करते हैं। कार्बन सिक्वेस्टर मतलब ये, ये होता है कि ये हमारे जो वातावरण है उससे कार्बन को एब्जॉर्ब करते हैं, राइट, क्योंकि इनमें काफ़ी सारी वेजिटेशन होती है तो वो वेजिटेशन जो है फोटोसिंथेसिस करते वक्त कार्बन को एब्जॉर्ब करती है, तो ये कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन का काम भी करते हैं। यानी एक तरह से मैं बोल सकता हूं कि ये कार्बन सिंक का काम करते हैं। कार्बन सिंक का काम करते हैं क्योंकि कार्बन को ये हमारे एनवायरनमेंट से बाहर निकालते हैं। तो इनके बहुत सारे फायदे हैं वेटलैंड्स के। और ramsar site बनने का फायदा क्या है? ramsar site बनने का फायदा ये है क्योंकि वो ramsar site बन जाता है। इंडिया में अभी 41 साइट्स हैं जो ramsar sites हैं, एकदम लेटेस्ट फिगर बता रहा हूँ। पहले 37 थे, फिर एक आसान कंजर्वेशन रिजर्व बना था उत्तराखंड में, फिर कानवर जो लेक है कंवरताल बेगूसराय बिहार में वो बनी थी, और 39 हो गए थे, और अब दो और बने हैं, एक तो सुर सरोवर जिसे कीथम लेक बोलते हैं आगरा में यूपी, और एक ये lonar lake Maharashtra में। तो टोटल हो गए हैं 41 ramsar sites. तो ramsar site बनने का फायदा ये है, ये बहुत पॉपुलैरिटी मिलती है, अंतर्राष्ट्रीय मैगजीन्स जर्नल्स वगैरह में आपका जिक्र होता है, तो इससे टूरिज्म भी बढ़ता है। दूसरा, कंजर्वेशन एफर्ट्स बढ़ते हैं। जब कोई जगह पॉपुलर होती है तो सरकार उसके पर्यटन पर ध्यान देती है, तो कंजर्वेशन एफर्ट्स भी बढ़ते हैं। नेशनल इंटरनेशनल कोऑपरेशन बढ़ता है, रामसर मदद करता है, रामसर अपनी नॉलेज देता है, वहाँ के जो आ, उनके पास जो नॉलेज है, जो इंटेलिजेंट एशिया है, वो कंजर्वेशन एफर्ट्स में मदद करती है। सो इस ये सब फायदे होते हैं ramsar site बनने के। क्या Maharashtra का ये पहला ramsar site है? नहीं, बिल्कुल नहीं। Maharashtra का ये दूसरा ramsar site है। इससे पहले Maharashtra में एक बर्ड सेंचुरी है, पक्षी विहार नंदुर मदमेश्वर। तो नंदुर मदमेश्वर बर्ड सेंचुरी जो है Maharashtra में, वो पहली ramsar site थी। ये नासिक डिस्ट्रिक्ट में है और इसको Maharashtra का भरतपुर भी बोलते हैं। जैसे भरतपुर है राजस्थान में जो पक्षियों के लिए फेमस है, ठीक है, भरतपुर।
वैसे ही इसको Maharashtra का भरतपुर बोलते हैं, नंदुर मधमेश्वर बर्ड सेंचुरी को। ये ramsar site डिक्लेयर की गई थी Maharashtra की पहली। और यहाँ पे गोदावरी का पानी आता है तो गोदावरी के पानी से पानी से ड्रेन करता है, क्योंकि नासिक की बात हो रही है, नासिक से ही गोदावरी नदी निकलती है। तो नासिक कहाँ पे है? नासिक यहाँ पे है, ये आप देख सकते हैं, ये नासिक है, राइट। इसका बॉर्डर गुजरात में लगता है, तो यहाँ पे साउथ गुजरात की बात हो रही है, यानी नवसरी, वलसाद, इन सबसे बॉर्डर लगेगा नासिक का। चलिए अब हम फाइनली आते हैं lonar lake पे, और आप देख सकते हैं आपने ऐसा कोई लेक नहीं देखा होगा इतना सिमेट्रिकल, एकदम राउंड, बिल्कुल एकदम राउंड। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इसके आसपास का जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे रहते हैं। यहाँ एक छोटा सा लेक और है थोड़ा सा दूर, बिल्कुल इसके लगभग आधा किलोमीटर दूर, जिसको अंबर लेक बोलते हैं, और ये काफ़ी छोटा है तो हम इसे लिटिल लोनार भी बोलते हैं, अंबर लेक को। बाकी ये मेन लोनार है, और आप देख सकते हैं कि ऐसा लग रहा है कि कोई एक गड्ढा है और उसमें पानी भरा हुआ है, राइट। और ये बिल्कुल ऐसा ही है lonar lake. इनफैक्ट ये वाली जो फोटो है ये खींची है खुद Maharashtra के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने, तो उन्होंने ट्वीट किया था इस फोटो को जब अपनी खुशी जताई थी कि lonar lake जो है वो ramsar site डिक्लेयर हो गया है। तो आप देख सकते हैं इस फोटो में ये काफ़ी क्लियर है इस, ये फोटो, इसमें आसपास जो सेटलमेंट्स वगैरह हैं वो भी दिख रहे हैं। तो lonar lake बना कैसे था? देखो पहले तो ये मिस्ट्री थी, सबसे बड़ी बात, पहले तो मिस्ट्री थी, किसी को नहीं पता था कैसे बना है, क्योंकि बहुत अलग तरह का है ये। फिर ऐसा समझा गया कि ये एक वॉल्केनिक ओरिजिन का हो सकता है। वॉल्केनिक ओरिजिन इसलिए क्योंकि यहाँ पे आसपास सारे बसाल्ट रॉक्स मिलते हैं, और बसाल्ट रॉक्स जो होते हैं वो इग्नियस रॉक्स होते हैं, एक तरह के जो वॉल्केनिक रॉक्स होते हैं, राइट। तो इनमें सिलिका कंटेंट जो होता है वो लो होता है, लेकिन ये एक तरह के वॉल्केनिक रॉक्स होते हैं। तो ऐसा समझा गया कि ज्वालामुखी जो है वो फटा, और कई बार ज्वालामुखी जो होता है वो फटता है, फिर ज्वालामुखी धीरे धीरे खुद ही डिग्रेड हो जाता है, यानी उसका विघटन हो जाता है, और उस वजह से फिर यहाँ क्रेटर रह जाता है, राइट। तो ज्वालामुखी बाद में जो है वो इस तरह से रह जाता है। तो यहाँ पे लेक हो, तो लेक का ये वॉल्केनो का कोई क्रेटर होगा जो बच गया होगा जब वॉल्केनो डिस्ट्रक्ट हो गया होगा विद टाइम, ऐसा माना जाता था। लेकिन बाद में फिर ये पुष्टि की गई कि ये एक मीटियोराइट के टकराने से बना है, मीटियोराइट इंपैक्ट। अब मीटियोराइट क्या होते हैं ये आप समझिए, मीटियोराइट क्या होते हैं, एस्टेरॉयड क्या होते हैं, और ये डिफरेंट कैसे होते हैं। देखो सब मीटियोराइट पहली बात तो कोई वर्ड नहीं होता, सबसे पहले वर्ड होता है मीटियोरॉइड। मीटियोरॉइड कुछ नहीं है, हमारे अंतरिक्ष में बहुत छोटी छोटी चट्टानें हैं। जब मैं बोल रहा हूँ छोटी तो मतलब यहाँ अंतरिक्ष के लेवल पे हम बात कर रहे हैं, तो ये छोटी भी बहुत बड़ी चट्टानें होती हैं जो चक्कर लगा रही हैं, राइट। तो ये जो चट्टानें हैं इनको मीटियोरॉइड बोलते हैं, और ये चट्टानें जो हैं ये अंतरिक्ष में चक्कर लगाती हैं, स्पेस रॉक्स होते हैं। फिर ये धरती के वातावरण में कई बार आ जाती हैं, और धरती के वातावरण में जब आती हैं तो घर्षण की वजह से, फ्रिक्शन की वजह से इनमें आग लग जाती है। उस वक्त इसे हम बोलते हैं मीटियोर। मीटियोर यानी शूटिंग स्टार। कई बार आप बोलते हैं कि तारा टूट रहा है, वो तारा कुछ नहीं टूट रहा, वो मीटियोर होते हैं। कई बार ये मीटियोरॉइड जो है धरती के वातावरण में आ जाते हैं तो उन्हें मीटियोर बोलते हैं।
या शूटिंग स्टार बोलते हैं। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है, वैसे तो आग लगने की वजह से ये खत्म हो जाते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है आग उन्हें खत्म नहीं कर पाती और ये जो मीटियोर हैं धरती के टकरा जाते हैं, और जब टकरा जाते हैं तो फिर हम उन्हें बोलते हैं मीटियोराइट, राइट। तो मीटियोरॉइड कब बोला जाता है? जब स्पेस में तैर रहे हैं, वो स्पेस में फ्लोट कर रहे हैं, तब उन्हें मीटियोरॉइड बोलते हैं। जब धरती में घुस जाते हैं तो उन्हें मीटियोर बोलते हैं, और जब धरती के टकरा जाते हैं तो उन्हें मीटियोराइट बोलते हैं। और ये एस्टेरॉयड से फर्क कैसे है? देखो सेम चीज़ है, कंपोजिशन लगभग सेम होती है एस्टेरॉयड और मीटियोराइट की, बस फर्क इतना है एस्टेरॉयड काफी बड़े होते हैं। एस्टर मतलब होता है स्टार, तो ऑइड मतलब होता है लाइक, स्टार लाइक, और स्टार बहुत बड़ा होता है तो ऑब्वियसली एस्टेरॉयड जो होते हैं बहुत बड़े होते हैं, और एस्टेरॉयड बेल्ट जो है वो मार्स और जुपिटर के बीच में है। तो अब इस बात की पुष्टि है, हो चुकी है कि आ, ये जो गड्ढा इतना बड़ा बना, ये इसलिए बना कि कोई मीटियोराइट धरती से टकरा गया था प्लिस्टोसिन इपॉक में, मतलब आज से हम हजारों साल पहले की बात कर रहे हैं तब। और आईआईटी बॉम्बे ने एक रिसर्च भी किया था जिसमें उन्होंने इस बात का पता लगाया कि यहाँ पे जो, जो चट्टानें मिली हैं कुछ, उनकी कंपोजिशन वही है जो चांद पे जो चट्टानें हैं उनकी कंपोजिशन है, यानी कि कुछ ना कुछ एस्ट्रल, कुछ ना कुछ जो स्पेस है वहां से यहाँ पे चीजें आके गिरी हैं। सो lonar lake को इसलिए हम लोनार क्रेटर भी बोलते हैं। क्रेटर मतलब होता है कोई बहुत बड़ा गड्ढा, उसे क्रेटर बोलते हैं। ये एक सैलाइन लेक है, ठीक है, और ये Maharashtra के बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट में है। ये डेक्कन प्लेट्यू में पड़ता है, वहां पे ये ऑलमोस्ट सर्कुलर है शेप में और मेटियोराइट इंपैक्ट से बना था। ये मेटियोराइट इंपैक्ट हुआ था प्लीस्टोसीन एपॉक में। इस तरह के जो मेटियोराइट इंपैक्ट की वजह से लेक्स हैं धरती पे और भी हैं, जैसे ब्राजील में है और इंडिया में है। फिर यहाँ पे रामसर की साइट कहती है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, कि बहुत दुर्लभ स्पीशीज मिलते हैं। देखिए ramsar site डिक्लेयर हुआ है तो मतलब कुछ खास होगा। तो रामसर की जो वेबसाइट है ऑफिशियल, वो बोलती है यहाँ पे 160 तरह के बर्ड्स अलग-अलग तरह के रहते हैं, जिनमें बहुत दुर्लभ पक्षी भी हैं, जैसे for example Asian woolly neck, ये जो पक्षी है इसे एशियन वुली नेक बोलते हैं, या फिर कॉमन पोचार्ड, ये है कॉमन पोचार्ड। इतना ही नहीं, यहाँ पे ग्रे वुल्फ भी कई बार देखने को मिलता है in and around the lake. लेकिन आज रामसर जो साइट है ये वाली lonar lake, ये खतरे में है क्योंकि मानव गतिविधियों की वजह से या जो घर का गंदा पानी है, जो सीवेज वगैरह है वो इसमें डाल दिया जाता है, अर्बन वेस्ट वाटर फ्लो इसमें हो जाता है, और अनसस्टेनेबल टूरिज्म की वजह से कई लोग देखने जाते हैं तो अनसस्टेनेबल टूरिज्म की वजह से ये खतरे में है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो लेक है इसमें कोई बहुत ज़्यादा कोई नदी वगैरह ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, कुछ पानी के झरने हैं, स्प्रिंग हैं, जिनसे इसमें पानी रिप्लेनिश होता रहता है, लेकिन जनरली इसमें जो रिप्लेनिशमेंट है पानी का वो कम होता है, ठीक है, यानी जब लेक के बाहर पानी और अंदर पानी बहुत ज़्यादा नहीं आता। कुछ स्प्रिंग्स हैं जैसे पूर्णा रिवर है और पैन गंगा रिवर है Maharashtra में, इनके कुछ झरने हैं जिनकी वजह से इसमें थोड़ा बहुत पानी आ जाता है, बट एज सच इसमें कोई पानी का बहुत ज़्यादा इनफ्लो या आउटफ्लो नहीं है। और इसकी वजह से क्या होता है, ये जो लेक है, मान लीजिए ये लेक है, तो इसमें जब पानी इवेपोरेट हो जाएगा तो फिर सॉल्ट काफ़ी बच जाता है। तो सैलिनिटी और अल्कलिनिटी इसकी जो है वो बढ़ जाती है कंसंट्रेशन ऑफ मिनरल्स की वजह से जब पानी इवेपोरेट होता है। फिर इसमें क्योंकि काफ़ी हार्श एनवायरनमेंट है, सैलिनिटी और अल्कलाइन अल्कलाइन एनवायरनमेंट है, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, एनारोब्स, साइनोबैक्टीरिया और फाइटोप्लैंक्टन इसमें सर्वाइव कर पाते हैं। और लेक के बाहर काफ़ी सारी डाइवर्सिटी भी प्लांट और एनिमल्स की देखने को मिलती है। और जैसा मैंने बताया था आपको कि आईआईटी बॉम्बे ने स्टडी की थी जिसमें जो मून से रॉक्स लाई गई थी उनकी कंपोजिशन और इसमें जो मिनरल्स मिले हैं इस लेक में, इस लेक की सॉइल में वो काफ़ी सिमिलर पाए गए हैं। सो ये था lonar lake पे हमारा वीडियो। lonar lake जो ramsar site बना है, उम्मीद करता हूँ इसके काफ़ी आपको अंडरस्टैंडिंग मिली होगी। और जाते जाते एक छोटी सी चीज़ और ऐड कर देता हूँ। lonar lake का जो पानी है 2020 जुलाई में वो पिंक हो गया था अचानक। तो इससे सारे लोग जो हैं वो काफ़ी सकते में आ गए थे कि पानी अचानक पिंक क्यों हो गया। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि lonar lake का पानी पिंक किसकी वजह से हुआ था। तो ये एक माइक्रोब है, सूक्ष्म जीव है, जिसको बोलते हैं हेलोराकिया। हेलो आर्किया। ये रिसर्च किया था भारत के पुणे में इंस्टीट्यूट है, उसने रिसर्च किया था और ये पता लगाया अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने कि हेलो आर्किया माइक्रोब्स की वजह से इसका जो पानी है वो पिंक हो गया था। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे थे शुरू में, उनके मैं आंसर दे दूं, आप उत्सुकता से इंतजार कर रहे होंगे। तो देखिए पहले इस क्वेश्चन पे आते हैं। सो, देखिए lonar lake जो है वो पहला साइट नहीं है, अब आप जान गए, पहला नंदुर मधमेश्वर है, तो ये गलत है। दो वेटलैंड इंडिया के हैं मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड होता है कोई ऐसा वेटलैंड, कोई ऐसा ramsar site जो काफ़ी चेंज हो चुका है ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से, पॉल्यूशन की वजह से, जिसका इकोलॉजिकल कैरेक्टर चेंज हो चुका है, उसे हम टेम्परेरी मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में डाल देते हैं। फिर जब उसके कंजर्वेशन एफर्ट्स हम दोबारा ठीक करते हैं तो दोबारा वो इससे बाहर आ जाता है। तो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में दो हैं, एक तो है केवला देव राजस्थान और एक है लोकटक लेक मणिपुर। तो ये स्टेटमेंट एकदम ठीक है। लद्दाख में कोई ramsar site नहीं है। लद्दाख में एक झील है जो ramsar site है और वो पेंगोंग सो नहीं है, वो है सो मोरीरी। ठीक है, लद्दाख की सो मोरीरी लेक जो है वो आ, वो ramsar site है, तो ये भी गलत है, फर्स्ट ऑप्शन भी गलत है, सेकंड ठीक है, तो आंसर है टू ओनली। और मैंने आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा था कि इनमें से कौन सा Maharashtra में नहीं है, तो संजय दुबरी नहीं है। संजय दुबरी नेशनल पार्क जो बाद में टाइगर रिजर्व भी बना दिया गया था, ये मध्य प्रदेश में है। तो संजय गांधी और संजय दुबरी में कंफ्यूजन कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। संजय गांधी, चंदौली और तड़ोबा ये तीनों Maharashtra में है। सो ये था हमारा वीडियो, अच्छा लगे तो जरूर मुझे कमेंट्स में लिख के बताइए, बताना, और thank you for watching StudyIQ.